ShivThakare भी हो चुके हैं Casting Couch के शिकार, जहां उन्हें बुलाया गया था बाथरूम में। वेल, वैसे तो कई सारे एक्टर और एक्ट्रेस को Casting Couch का शिकार होना ही पड़ा है और यहाँ पर कई मुसीबतों का सामना भी करना पड़ा है शुरुआती दिनों में। तो ऐसा ही कुछ ShivThakare के साथ भी हुआ। क्या कुछ कहा है ShivThakare ने Casting Couch को लेकर, चलिए जानते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूं कोमल और आप अपना चैनल देख रहे हैं Fifafooz। वेल, जैसा कि हम सभी को पता है कि एक्टर्स की जिंदगी इतनी आसान भी नहीं होती है और शुरुआती दिनों में कई मुश्किलों का शाम, आ, सामना भी करना पड़ता है। इस सबसे तो हम सभी रूबरू हैं। वेल, आपको बता दें कि ShivThakare जो कि आज एक नामचीन नाम है और किसी भी पहचान की मोहताज नहीं है, कई सारे डायरेक्टर और प्रोड्यूसर जो है लाइन में लगे हुए हैं, ShivThakare के साथ काम करना चाहते हैं। अब ऐसे में आपको बता दें कि ShivThakare ने हाल ही में एक इंटरव्यू दिया और उस दौरान अपने शुरुआती दिनों को लेकर खुलासा किया कि कैसे Casting Couch को लेकर उन्हें भी काफी परेशान किया गया था और वो भी Casting Couch का शिकार हुए थे। वेल, आपको बता दें कि एक इंटरव्यू के दौरान उनसे Casting Couch को लेकर जब सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि साल 2015 में जब मैं ऑडिशन देने आया था एक्टिंग के लिए तो मैं आराम नगर गया था। आपको बता दें कि मुंबई में एक आराम नगर कर, कर की जगह है जहां नॉर्मली एक्टर और एक्ट्रेस ऑडिशन देते हैं। तो यहाँ पर ShivThakare भी पहुंचे। ShivThakare को सीधे बाथरूम में ले जाया गया और कहा कि ये मसाज मसाज सेंटर है और ये सुनते के साथ ही यहाँ पर जो है पहले तो वो समझ नहीं पाए, लेकिन बाद में वो समझे तो यहाँ पर शिव कहते हुए नजर आए कि मुझे बाद में चीजें पता चली। इसी के साथ शिव ने आगे एक और बात कही कि आ, चार बंगलों में एक लेडी थी जो उन्हें कॉल करके और उन्हें कई सारी बातें बताती थी कि मैंने उसको बनाया, मैंने उसको बनाया है, और वो 11 बजे रात में कॉल करके मुझे ऑडिशन के लिए बुलाती थी। तो शिव कहते हुए नजर आए कि इतना तो पागल मैं भी नहीं हूँ, बेवकूफ मैं भी नहीं हूँ, मुझे भी पता है कि रात में किस तरीके का ऑडिशन होता है। तो मैं बातों में घुमा देता था और मैं कहता था मुझे कुछ काम है। तो इस तरह से ShivThakare भी जो है Casting Couch का शिकार हो चुके हैं और कई सारे एक्टर्स हैं हो चुके हैं, तो इसमें आम बात है ये सारी चीजें इन लोगों की जिंदगी में। लेकिन हाँ, कई लोग मुसीबत में पड़ जाते हैं तो कई दिमागदार होते हैं तो चीजों को नजरअंदाज कर देते हैं और वो बातों को नहीं मानते हैं। इसके चलते कई लोगों का करियर भी खराब हो चुका है, तो कई लोगों ने आगे बढ़कर डट कर सामना किया है। वह ShivThakare आज के समय में किसी पहचान की मोहताज नहीं है। ShivThakare हैं जो मराठी है, Bigg Boss Marathi सीजन 2 के विनर रह चुके हैं, फिर Bigg Boss सीजन 16 में नजर आए जो हिंदी रियलिटी शो है, और इसी के साथ रोडीज में नजर आ चुके हैं, कई सारे प्रोजेक्ट्स साइन कर चुके हैं, भाई अपना कैफे खोल चुके हैं, अपनी मनपसंद गाड़ी ले चुके हैं, मूवी साइन कर चुके हैं। तो इस दिन अब जिस पल का ShivThakare इंतजार कर रहे थे वो पल उनके कदमों में है। तो क्या कुछ कहना है ShivThakare को लेकर आपको, आप हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।
खैर, टीवी की दुनिया की खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।